बाढ़ की चपेट में चीन, Nepal में कुदरत का कहर, Bangladesh और म्यांमार में बाढ़ से तबाही, जानलेवा पानी में बह रही है जिंदगी, पानी से चारों तरफ मचा है हाहाकार। बारिश का पानी मनमानी करते हुए जहां भी घुस रहा है सिर्फ तबाही ला रहा है। आसमानी आफत के शक्ति प्रदर्शन के आगे कई देशों की हालत खराब है। यूं तो एशियाई देशों में चीन को सबसे शक्तिशाली देश माना जाता है, लेकिन ताकतवर बादलों के आगे चीन भी बेबस है। चीन के अलावा भारत के पड़ोसी Bangladesh, Nepal और म्यांमार में कुदरत का क्रोध देखने को मिल रहा है। कुदरत के कहर की ये तस्वीरें दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाले देश चीन की हैं। यहाँ बाढ़ के कहर ने चीन की रफ्तार को थाम दिया है। सड़कें दरिया बन गई तो शहर समंदर में तब्दील नजर आ रहे हैं। चीन के जियांगशी प्रांत में आई बाढ़ में बाईस लोगों की मौत हुई है और सत्तर लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। Nepal में लगातार हो रही भारी बारिश ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। बाढ़ की वजह से Nepal में अभी तक पचास से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। बाढ़ प्रभावित Nepal ने बारिश और बाढ़ की वजह से होने वाली बीमारियों को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों से भी मदद मांगी है। वहीं Bangladesh भी बाढ़ की प्रचंड मार से बेहाल है। घर द्वार, स्कूल, सड़क सब पर पानी का कब्जा है। भारत के पड़ोसी देश म्यांमार में बारिश ने ज्यादातर नदियों में उफान ला दिया है। कई नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। हाहाकारी बाढ़ ने म्यांमार में करीब अठारह हजार लोगों को अपना घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया है। चीन, म्यांमार, Nepal, Bangladesh बेहिसाब बारिश से बेहाल है।